हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग class 10 में Triangles chapter कर रहे थे और Triangles में हम लोगों ने एक्सरसाइज 6.3 के क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 9 तक की प्रॉब्लम को हम लोगों ने सॉल्व कर लिया था। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 से स्टार्ट करेंगे और 10 जो क्वेश्चन आपके सामने है, देखते हैं वो क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 10 ये कह रहा है कि C D and G H are respectively the bisector of angle A C B, A C B and angle E F G such that D and H lies on the line AB and FE of triangle ABC and triangle EFG respectively. If triangle ABC is similar to triangle FEG, so that so that first part CD upon GH is equal to AC upon FG and second part DCB similar to triangle HGE and third part triangle C DCA is similar to triangle HGF. Okay, इसके 3 पार्ट्स हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जो लैंग्वेज के अकॉर्डिंग डायग्राम को ड्रॉ करते हैं। अच्छा, यहाँ पे A B C, A B C किसके सिमिलर दे रखा है, एफ ई जी के सिमिलर दे रखा है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे triangle को बनाते हैं। किस triangle को बनाना है बहुत ही अच्छे से समझिएगा, ठीक है। क्वेश्चन में कुछ नहीं है, आप डायग्राम को ड्रा कीजिए और फिर सारी चीज़ें आपको पहले से पता है ही कि जो सिमिलरिटी का क्राइटेरिया क्या है, angle angle similar, side angle side similar या side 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 similar. Okay, इन्हीं चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। तो हम लोग इस पे सोल्यूशन पे बात करते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या है बेटा, ये A B C, A B C triangle को हम लोग बनाते हैं। ए बी सी को मैंने बनाया, तो यहाँ से ये, ये हो गया एक triangle और एक triangle ये हो गया, ठीक है। डायग्राम को ड्रा करते हैं, सारी चीज़ें ऑटोमेटिक खुद ही दिख जाएंगी। तो यहाँ पे this is the triangle A, A B and C and this is the triangle F E G, F E and that is G. आप क्या करें, देखो आप क्वेश्चन को रीड करते हैं, C D and G H, C D and G H are respectively the bisector of the angle A C B. C D किसका बाइसेक्टर है, ए सी बी का, ए सी बी का। तो ये सी डी यहाँ पे ये बाइसेक्टर है, ये सी डी क्या है, बाइसेक्टर है। सी से डी, सी डी बाइसेक्टर है ए सी बी का, मतलब ये जो एंगल है और ये एंगल, ये आपस में क्या है, इक्वल। बाइसेक्टर का मतलब ये होता है कि कोई भी लाइन किसी पर्टिकुलर एंगल को दो इक्वल एंगल में डिवाइड करता हो, that is known as bisector. तो यहाँ पे हो जाएगा। फिर क्या बोला है, जी एच, जी एच का काम क्या है, जी एच का काम क्या है, G H is the bisector of E G F. तो जी एच ई जी F, ठीक है। तो ई जी एफ का बाइसेक्टर जी एच, तो जी एच ये हो गया, दैट इज एच, ओके। तो ये जो वाला एंगल है किसके इक्वल है, इसके इक्वल होगा। क्लियर है बात नहीं है सर नो? तो देखो यहाँ पे ये जो सी डी है या सी डी है, ये bisector of angle A C B हो गया, और जो आपका जी एच है ये एंगल बाइसेक्टर हो गया एफ जी ई, ओके। इतनी सी बात हो गई। और यहाँ पे इन्होंने क्या बोला, D and H, D and H lies, lies on the side A B. D कहाँ पे, ए बी पे है, और एच कहाँ पे है, एफ ई पे है। एच कहाँ पे, एफ ई पे। ये सारी बातें हो गई, ठीक है। अब देखो triangle A B C and triangle E F G respectively, ये दे रखा है if triangle A B C similar है triangle एफ ई जी के। आप देखो अच्छे से दिमाग में बातों को बैठाइए, अगर टू triangle सिमिलर होते हैं तो करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होंगे and ratio of their corresponding side are also equal. तो ये जो इंफॉर्मेशन गिवन है ना, यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन गिवन अच्छे समझिएगा, यहाँ पे जो गिवन इंफॉर्मेशन है triangle A B C is similar to triangle F E G, F E G, okay. तो triangle एफ ई जी इसके क्या है, सिमिलर है। क्लियर है बात कि नहीं? तो ये triangle इसके सिमिलर हो गया। आप समझो बात को, इसका मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल, और इसका मैंने आपको बताया था इसका मतलब होता है जैसे ए बी सी ये सीक्वेंस में लिखा है, एफ ई जी सीक्वेंस में लिखा है, तो एंगल ए किसके इक्वल होगा, एंगल एफ के इक्वल होगा। तो यहाँ पे angle A is equal to angle F हो जाएगा, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि जो मिडिल वाला एंगल होगा ये ई के इक्वल होगा, तो यहाँ से बी एंगल किसके इक्वल हो जाएगा, B angle is equal to that is angle of E हो जाएगा। और यहाँ पे जो सी वाला एंगल होगा किसके इक्वल होगा, जी के इक्वल होगा। C angle is equal to क्या होगा, C angle is equal to that is C angle is equal to G angle, okay. ये हो गया, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होंगे क्योंकि सिमिलर दे रखा है तो करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होंगे, इक्वल होंगे। आराम से देखो चीज़ों को समझना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये बात समझ में आ गई। अच्छा एक चीज़ और, अगर यहाँ पे ये, ये क्या है, सिमिलर हैं, तो यहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी इक्वल होगा, ठीक है। तो इस बात को हम लोग और यहाँ पे लिखते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन गिवन है, जो इन्फॉर्मेशन गिवन है, तो देखो यहाँ से क्या है, ए से बी रेशियो लेने के लिए मैंने क्या बताया था, पहले के दोनों ए बी ले लो, ठीक है, ए से बी हो गया, फिर यहाँ पे इस वाले में फर्स्ट दोनों ले लो, F E, F E is equal to last के दो बी सी लेना है, लास्ट के दो बी सी ले लिया, और यहाँ पे लास्ट के दो ई जी ले लिया तो अपान ई जी हो गया। ओके, लास्ट के यहाँ पे दो हमने ले लिया ई जी। अब देखो फर्स्ट एंड लास्ट मतलब ए सी, ए सी अपान क्या हो गया, ए सी अपान क्या हो गया, एफ जी हो गया, ठीक है। ओके, तो देखो जो ये इन्फॉर्मेशन छोटी सी बात इन्होंने बोल दी कि ए बी सी सिमिलर है किसके, triangle एफ ई जी के, तो हम लोगों ने यहाँ से रेशियो कैलकुलेट कर लिया और करस्पॉन्डिंग एंगल को इक्वल दे दिया, मतलब ये इन्फॉर्मेशन गिवन है। मतलब यहाँ पे इन्होंने A B C similar to triangle F E G लिखा, तो इसका मतलब क्या है, ये सिमिलर हो गया, तो सिमिलर होगा तो करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होंगे एंड वहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी आपस में क्या होगा, दैट इज इक्वल होगा। यस और नो, इतनी सी बात समझ में आ गई ना। ये इंफॉर्मेशन गिवन थी, इसके बिहाफ पे मैंने ये लिख लिया, ठीक है। ओके, क्लियर है। अब यहाँ, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, A is equal to first angle is equal to first, middle वाला मिडिल के इक्वल एंड लास्ट वाला angle C is equal to G. अच्छा, अब देखो यहाँ पे एक बात समझिएगा जी, ये C D upon G H है, सी डी कहाँ है, सी से डी ये वाली साइड, और जी एच जी से एच ये वाली साइड, ए सी कहाँ है ये, और एफ जी कहाँ है ये, मतलब ये वाला triangle जो साइड आ रही इस triangle में आ रही है। तो जाहिर सी बात है अगर ये दोनों triangle को हमको सिमिलर प्रूव करना पड़ेगा। अच्छा एक बात और, जो यहाँ पे ये वाला पार्ट है D C B, D C B कहाँ है, डी सी बी, नेमिंग ध्यान रखिएगा, D C B similar to H, H G E, H G E ये हो गया। और जो लास्ट वाला है triangle D C A, D C A ये वाला triangle, okay, and triangle H G F, H G F ये वाला triangle. तो इन दोनों triangle मतलब सोचो कि यहाँ पे ये दो triangle आपस में सिमिलर होने चाहिए और ये वाला भी इसके सिमिलर होना चाहिए। और ये रेशियो, रेशियो कैसे आएगा, जब ये लास्ट वाला जो यहाँ पे थर्ड पार्ट दे रखा ना बेटा, अगर ये लास्ट पार्ट प्रूव कर ले जाओगे तो इसी से हम लोग इसका साइड ले लेंगे, ठीक है। जब भी प्रॉब्लम में रेशियो दे रखा हो कि रेशियो इक्वल है, तो सबसे पहले हम लोग का ऑब्जर्वेशन ये होता है कि वो रेशियो किस triangle को फॉलो कर रहा है, जो रेशियो का साइड आ रहा है, जो साइड का रेशियो आ रहा है वो किस पर्टिकुलर triangle में आ रहा है। तो सबसे पहले हम लोग triangle को ऑब्जर्व करते हैं और फिर हम लोग क्या करेंगे, triangle को सिमिलर प्रूव करेंगे। सिंपल सी बात है, ठीक है। चलो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो सबसे पहले हम लोग ये थर्ड वाला करते हैं, थर्ड वाला हो जाएगा तो मेरा फर्स्ट वाला पहले हो जाएगा क्योंकि थर्ड से ही फर्स्ट बना हुआ है, ठीक है। ओके, तो थर्ड वाला यहाँ पे लेते हैं बेटा triangle, in triangle D D C A, triangle D C A is and, and triangle triangle H G F ये ले लिया। ओके, क्लियर है कि नहीं? अब देखो ये चीज हम लोग डायग्राम में ऑब्जर्व करेंगे कि क्या है रियलिटी, क्या है इसकी। तो रियलिटी देखो, देखते हैं यहाँ पे क्या है भाई, triangle डी सी ए, तो डी सी ए ये वाला triangle, नेमिंग देखिएगा D C A and triangle H G F, ये triangle. अच्छा ये वाला एंगल तो दोनों इक्वल है, हाँ सर, क्योंकि यहाँ पे angle A equal to F पहले से गिवन है। तो यहाँ पे आप इसको पूरा पूरा फुल एंगल लिखिए, angle D A C is equal to angle H F G. Okay, यहाँ पे ये इंफॉर्मेशन क्या है, दैट इज गिवन है। ओके, ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा बेटा, इसके इक्वल होगा, ये इंफॉर्मेशन गिवन है। अब इस triangle में एक एंगल और हमको देखना है, तो आपने कहा सर ये जो ए सी बी है, देखो यहाँ पे एंगल ए सी बी, पहले पूरा कंप्लीट लिखो, A C B is equal to क्या है, F G E, F G E, मतलब यहाँ पे C is equal to G, C is equal to क्या जी, ये दे रखा है। अच्छा दोनों एंगल को दो से दोनों साइड डिवाइड कर दो तो क्या कोई फर्क पड़ेगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा। अगर सेम वैल्यू ये दोनों आपस में इक्वल थी, मैंने दो से डिवाइड कर दिया तो क्या कोई फर्क पड़ा? नहीं पड़ा। अब इससे हम एक चीज़ लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, ए सी बी, ए सी बी को दो से डिवाइड कर दो तो हमारा एंगल निकल आएगा A C D, A C D. तो यहाँ से क्या निकल आएगा, implies that angle A C D is equal to angle F G H. Okay, F A C D is equal to, A C D is equal to angle F G H. समझिएगा बात को कि आप डायरेक्ट लिखना चाहें तब भी लिख सकते हैं, बट वहाँ पे रीजन क्या लिख दीजिएगा, C D and G H bisector, क्योंकि बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है भाई, सिंपल सी बात है। हमने कहा भाई देखो ये एंगल है, ये एंगल है, आपको दिख रहा होगा, ये मान लो सिक्सटी डिग्री है, कुछ देर के लिए मानते हैं। हमने कहा ये जो लाइन है ये आपको दिख रही है यहाँ पे लाइन, ये इसको बाइसेक्ट कर रही है। बाइसेक्ट का मतलब क्या होता है, सिक्सटी पहले ओवरऑल पूरा था तो ये थर्टी थर्टी हो जाएगा, थर्टी थर्टी होगा नहीं होगा। तो बाइसेक्टर मीन्स किसी भी पर्टिकुलर एंगल को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करना, that is known as angle bisector. Angle को दो पार्ट में डिवाइड करना, ठीक है। तो ये बातें समझ में आ गई। अब जब ये बातें समझ में आ गई भैया ये वाला एंगल इसके इक्वल है, ये एबव इंफॉर्मेशन में गिवन है, और ये एंगल इसके इक्वल है क्योंकि यहाँ पे ये एंगल बाइसेक्टर है, क्योंकि यहाँ पे सी और जी पहले से इक्वल दे रखा था, इसको दो से डिवाइड कर दिया तो यहाँ पे ये वाला एंगल इसके इक्वल आ गया। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, एंगल एंगल सिमिलर हो जाएगा, एंगल एंगल सिमिलर हो जाएगा, एंगल एंगल सिमिलर हो गया। अब बताइए ये दोनों triangle एंगल एंगल सिमिलर हो गए, तो हमने क्या बताया कि इसी से इसी से जो ये फर्स्ट वाला रेशियो आ रहा है ना, इसी से आ रहा है C D upon G H, A C upon F G, इसी को लेके आ रहा है, क्योंकि ये जो रेशियो यहाँ पे प्रूव करने के लिए कह रहा है तो ये इन्हीं दो triangle में रेशियो आएगा। तो ये सिमिलर प्रूव हो गया। सबसे पहली बात क्या हो गया, ये हमारा थर्ड पार्ट प्रूव हो गया। अब ये मत समझना कि एग्जाम में यहाँ पे सीक्वेंस में दे रखा है तो हम सबसे पहला वाला पार्ट करें, फिर सेकंड वाला करें, थर्ड वाला करें। आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, डायग्राम को ड्रा कीजिए, जो भी पार्ट आपसे इजीली पहले हो जा रहा है उसको आप कर सकते, कर सकते हैं, ठीक है। मतलब जरूरी नहीं कि सीक्वेंस में दे रखा है तो सीक्वेंस में करना है, ऐसा दिमाग में अगर कुछ चल रहा है तो ऐसा मत लाइएगा, ठीक है। चलिए, तो हम लोग अब यहाँ से ये triangle सिमिलर हो गया, तो इसको हम लोग यहाँ पे अच्छे से लिखते हैं पहले, ठीक है। अब देखो यहाँ से हम रेशियो लेंगे, लास्ट वाला था यहाँ पे, तो triangle, triangle क्या हो गया, देखो यहाँ पे पहली बात अगर क्वेश्चन में दे रखा है तो सीक्वेंस में दिया जाता है, उसमें हम लोग आकर नहीं लगाएंगे। तो triangle D C A, triangle D C A similar हो गया किसके, triangle एच जी एफ। अच्छे समझना है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो ये सिमिलर हो गया। अब इसको देखो, ये जब ऐसा लिखा तो यहाँ पे आप रेशियो लेना है, क्या लेना है, रेशियो। और जब रेशियो लेना है तो आपको मैंने बता रखा है कि देखो रेशियो लेना बहुत ही ईजी है, हम लोगों ने उसके लिए अच्छे से ट्रिक निकाल रखी है कि पहले के दो डीसी ले लिया, डीसी ले लिया अपान इसमें पहले के दो एच जी ले लिया, एच जी हो गया sir, is equal to last के दो सी ए हो गया, सी ए हो गया, और यहाँ पे लास्ट के दो जी एच हो गया, जी एच हो गया, is equal to first and last A C, first and sorry D A, first and last D A and first and last, last H F, ये आ जाएगा। अब जो ये आया हुआ है एक्चुअल में रियल में क्या आया हुआ है, अगर आपको देखा जाए यहाँ पे जो प्रूव करना था C D upon G H is equal to क्या लाना था, A C upon F G, A C upon F G, A से सी, देखो यहाँ से कुछ गलत तो नहीं हो रहा है, डी से सी लिया और एच जी ले लिया, सी से ए और जी एफ हो गया, जी एफ, ठीक है, जी एफ। तो यहाँ से देखिए हम लोग यहाँ पे एक बार यहाँ पे डायग्राम में देखते हैं, जो रेशियो लेना है सी डी, सी डी कहाँ है, सी से डी ये हो गया, ठीक है, और जी एच कहाँ, जी से एच ये हो गया, और ए से सी, ए से सी ये, ए सी ये हो गया, और ए सी और एफ जी, एफ जी ये हो गया, ठीक है, एफ जी ये हो गया। तो ये हमने दोनों डायग्राम को सिमिलर प्रूव कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे एफ जी, ओके, तो देखो यहाँ से ये बेटा C D, C D upon G H is equal to A C upon F G, देखो यही रेशियो हमारा आया हुआ है, है ना, यही रेशियो हमारा आया हुआ है, G and F, अच्छा ये एफ है, ओके। चलिए इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे करेक्ट कर लेते हैं। जी एफ है, नॉट एच, जी एफ। तो देखो जो प्रूविंग में रेशियो बेटा आ रहा है ना, फर्स्ट और सेकंड, मतलब यहाँ पे ये लेने पे हमारा रेशियो प्रूव हो जा रहा है, मतलब ये थ्री कंडीशंस बनेंगी यहाँ पे, ratio of their corresponding side are equal, तो यहाँ पे थ्री कंडीशन बनेंगी, लेकिन एक्चुअल में प्रॉब्लम में क्या आ रहा है, प्रॉब्लम में क्या आ रहा है भैया, ये दोनों रेशियो आ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, इन्हीं दोनों को ले लेंगे अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, ठीक है। तो यहाँ से क्या जाएगा, यहाँ से क्या जाएगा, D C, D C upon H G is equal to that is C A upon G F, okay. तो दिस इज द रेशियो, तो ये फर्स्ट पार्ट का रेशियो आ गया, किसका रेशियो आ गया, this is the ratio of the first part, this is the ratio of the first part, okay. Clear है कि नहीं, यस और नो। तो ये ratio of the first part आ गया, इस triangle में ratio of the first part आ गया और ये हमारा थर्ड पार्ट प्रूव हो गया। हमने इसको सिमिलर प्रूव किया और सिमिलर प्रूव करने, सिमिलर प्रूव करने के बाद यहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो लिया तो हमारा फर्स्ट पार्ट प्रूव हो गया, ओके। क्लियर है कि नहीं, यस और नो, कंफर्म। अब देखो यहाँ पे ये जो सेकेंड वाला पार्ट है D C B, D C B similar to triangle H G E, जो यहाँ पे नीचे वाला पार्ट है, है ना, D C B, D C B, okay, similar to H G E, H G E. देखो यहाँ पे बी इक्वल टू क्या होगा, ई होगा, B equal to E information given है, और यहाँ पे जो ये वाला एंगल होगा और ये वाला एंगल होगा इक्वल होगा, क्योंकि यहाँ पे C D and G H क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, ओके। तो इसको हम लोग प्रॉपर अच्छे से एक्सप्लेन करके लिख लेते हैं। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, बोलो। तो थर्ड वाला पार्ट हमने सिमिलर प्रूव किया और वहाँ पे साइड का रेशियो ले लिया तो हमारा ये वाला पार्ट आ गया। अब देखो हम बात करते हैं, मतलब यहाँ पे ये हमारा कौन सा पार्ट हो गया, ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया, और जो ये वाला यहाँ पे हमने प्रूव किया है एंगल एंगल सिमिलर से, ये हमारा कौन सा पार्ट हो गया, थर्ड पार्ट हो गया, ठीक है। अब देखो जो यहाँ पे सेकेंड पार्ट है, सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट क्या है, हमने इन triangle किसको लिया, triangle D C B, D C B and triangle H G E, triangle H G E, triangle H G E, okay. तो अब देखो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे क्या करना है, फिर देखो इन triangle को ऑब्जर्व करो, यहाँ पे ये वाला triangle, तो देखो बी, बी किसके इक्वल होगा, बी इक्वल टू ई होगा, होगा कि नहीं होगा बेटा, बी किसके इक्वल होगा, B equal to sir E होगा, बिल्कुल सही जवाब है, क्योंकि यहाँ पे B equal to E information given है और इत्तेफाक से इस triangle का एंगल है, किसका एंगल है, डी सी बी का, किसका एंगल है, डी सी बी का, तो बी एंगल हो गया, और एच जी ई में ई इसका एंगल है, तो यहाँ पे बी इक्वल टू क्या हो गया, दैट इज ई। ओके, तो B equal to that is E हो गया। तो यहाँ से लिख सकते हो angle B is equal to, angle B is equal to that is E angle. Okay, और ये एंगल क्या है, एंगल ये इंफॉर्मेशन गिवन है, ये इंफॉर्मेशन क्या है, गिवन है। आप क्या करोगे यहाँ से, देखो अब यहाँ से क्या करना है बेटा, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल कौन सा है, D C B, D C B equal to H G E, D C B equal to H G E. तो D C B is equal to क्या होगा, D C B is equal to H G E होगा। D C B is equal to, D C B is equal to H G, H G, H हो गया और जी हो गया E. Okay, D C B equal to H, H G E. ठीक है, देखो फिर यहाँ पे एक बार डायग्राम को अच्छे से देखिए, डी सी बी मतलब ये वाला एंगल, ठीक है, यहाँ पे मैं इसको मेंशन कर दे रहा हूँ। फिर डी सी बी ये वाला एंगल बेटा, ये वाला एंगल, ठीक है, ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा, एच जी ई के इक्वल होगा, क्योंकि यहाँ पे ये एंगल बाइसेक्टर है, किसका, C D and H G क्या है, angle bisector, C D and H G angle bisector है, सी डी एंड एच जी क्या है, एंगल बाइसेक्टर है। तो C D, C D and H G, H G angle bisector है। ओके, एंगल बाइसेक्टर है। तो यहाँ से क्या समझ में आ गया कि सर ये भी तो एंगल एंगल क्राइटेरिया को क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है। एंगल एंगल क्राइटेरिया से क्या हो जाएगा, एंगल एंगल सिमिलर हो जाएगा। ठीक है, एंगल एंगल क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा। तो ये एंगल एंगल क्या हो जाएगा, सिमिलर होगा। It means triangle, triangle D C B, D C B is similar to triangle H G E हो जाएगा। यस और नो, बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, कंफर्म है? ठीक है, तो डायग्राम देखो यहाँ पे पहली बात तो डायग्राम तो अननोन था, तो सबसे पहले तो हमने डायग्राम को ड्रॉ किया, और डायग्राम को ड्रॉ करने के बाद जो भी पार्ट थे उसको मैंने पहले ऑब्जर्व किया कि ये पार्ट हैं और triangle में कहाँ पे है। ठीक है, triangle में कहाँ पे है, और स्टेप बाय स्टेप हमने उसको सिमिलर प्रूव कर दिया। और जो साइड का रेशियो आ रहा था, ये साइड का रेशियो किस triangle में आ रहा था हमने उसको देखा और उस triangle को सिमिलर प्रूव किया सबसे पहले। तो उससे जैसे हमने triangle को सिमिलर प्रूव किया और करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो लिया तो ये रिजल्ट निकल के आ गया, और फिर यहाँ पे ये सेकंड पार्ट हो गया। ठीक है, बात समझ में आ गई नहीं आ गई, यस और नो, कंफर्म है, बोलो। ठीक है, अच्छे से क्लियर हो गया। चलो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है, in the figure this E is a point, E देखो यहाँ पे पॉइंट है, E is a point on the side B, C B produce of an isosceles triangle A B C. A B C हमारा आइसोसेलेस triangle है और ए बी इक्वल टू क्या दे रखा है, ए बी इक्वल टू हमारा क्या दे रखा है, दैट इज ए सी, ये इसके इक्वल दे रखा है। आप देखो यहाँ पे आइसोसेलेस triangle दे दिया और A D is perpendicular to क्या बी सी, मतलब ये 90 डिग्री बना रहा है। E F is perpendicular to A C, E F ये, ये आपका ये परपेंडिकुलर ए बी 90 डिग्री बना रहा है। Prove that triangle A B D similar to triangle E C F. बहुत ईजी क्वेश्चन है, देखिएगा। ठीक है, प्रूफ क्या करना है, proof triangle A B D is similar to triangle E C F. Okay, question को हमने रीड किया और क्वेश्चन के रीड करने के बाद डायग्राम को देखा और डायग्राम में अब ए बी डी दिखना चाहिए, ए बी डी दिखना चाहिए। तो हमारा ए ये है, बी ये है और डी ये है, मतलब जो ये वाला पार्ट है यहाँ पे देखो A that is B and that is A B D, ये हो जाएगा। और ई सी एफ कहाँ है सर, ई यहाँ पे है, सी यहाँ पे है और एफ यहाँ पे है। ओके, तो इन दोनों डायग्राम को मेजर करना है, मतलब ऑब्जर्व करना है, और ऑब्जर्व करने के बाद सिमिलरिटी का जो क्राइटेरिया है उसी को फॉलो करना है। तो आपने कहा देखिए सर यहाँ पे जो गिवन इंफॉर्मेशन है, क्या गिवन है, जो ए बी की साइड है ए सी के इक्वल है। तो यार जब A B equal to A C है, मतलब ये वाली साइड जब इसके इक्वल है तो जाहिर सी बात है angle A C B is equal to angle A B C होगा, angle A C B equal to angle A B C होगा। यस सर बिल्कुल होगा, क्योंकि ये क्या है, इक्वल एंगल है ना, angle opposite to equal side, angle reason क्या लिखोगे, angle opposite to equal side, angle opposite to equal side. ये इक्वल साइड, अगर किसी भी triangle में दो साइड इक्वल हैं, दो साइड इक्वल है तो इसके अपोजिट एंगल भी क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे, क्योंकि यहाँ पे एसी के अपोजिट ये बन रहा है और ए बी के अपोजिट सी बन रहा है, तो ये एंगल आपस में इक्वल होंगे। इतनी सी बात समझ में आ गई। ये गिवन इन्फॉर्मेशन था, A B equal to A C दे रखा था, this is the isosceles triangle, तो उसके भी पे हमने यहाँ पे क्या कर दिया, A C B equal to A B C कर दिया, क्योंकि यहाँ पे क्या है, इक्वल एंगल है, है ना, क्योंकि अगर इक्वल साइड है तो उसके अपोजिट एंगल भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अब समझिएगा, अब जो ये डायग्राम को सिमिलर प्रूफ करना है, इन दोनों डायग्राम को सिमिलर प्रूफ करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, इन्हीं डायग्राम को लेंगे। तो in triangle, in triangle A B D ले लिया, एंड, एंड, एंड triangle क्या ले लिया, ई सी एफ। ठीक है, आपकी नज़र यहाँ पे इस triangle पे होनी चाहिए, ए बी डी यहाँ पे है, ए बी डी भी आपको दिख रहा है, ए यहाँ, बी यहाँ, डी यहाँ पे, and triangle E C F यहाँ पे, ई यहाँ पे, सी एंड एफ यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, अब इसी डायग्राम में देखते हैं भाई क्या हो सकता है। तो आपने कहा सर ये वाला एंगल 90 डिग्री है, क्योंकि देखो ये 90 है तो ये भी 90 होगा, क्योंकि लीनियर पेयर कितना एंगल बनाता है, लीनियर पेयर 180 डिग्री का एंगल बनाता है। तो अगर ये हाफ 90 हो गया तो दूसरा वाला भी क्या होगा, that is 90 होगा। तो मतलब ये वाला एंगल क्या होगा, 90। तो आपने कहा सर यहाँ पे 90 हो गया, तो A D B is equal to that is angle E एफ सी हो गया, ई एफ सी हो गया, दैट इज 90 डिग्री। बिल्कुल सही जवाब, क्योंकि ये भी 90 है और ये भी 90 है, तो यहाँ पे दोनों एंगल क्या हो गए, 90 90 हो गए। और मैंने एक चीज़ ऑब्जर्व किया कि भैया देखो ई एफ सी में ये वाला एंगल, देखो यहाँ पे ये वाला एंगल, ई एफ सी में ई सी एफ ये वाला एंगल और ए बी डी में यहाँ पे ये वाला एंगल, ये दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। क्यों इक्वल है? क्योंकि यहाँ पे ये, हालांकि ये ए बी सी के ट्रायंगल्स हैं, है ना, ए बी सी के एंगल हैं, लेकिन इस triangle में ये एंगल हो गया और इस वाले triangle में ये एंगल, दोनों इक्वल हुए क्योंकि हमने एबव रिजल्ट को लिख लिया है। कैसे इक्वल है आपको मैंने पहले ही बता दिया है, तो बस यहाँ पे आपको लिखना है angle E C F, E C F is equal to that is angle A B A B D. Okay, ये एबव, एबव रिजल्ट से, ओके, ये जो हमने एबव यहाँ पे बताया है इसके बिहाफ पे, क्योंकि यहाँ पे A B equal to A C पहले से दे रखा था, तो triangle A C B equal to angle A B C आ जाएगा। तो अब बताओ बेटा, इन दोनों triangle में दो एंगल इक्वल आ गए कि नहीं आ गए? यस और नो? दो एंगल इक्वल आ गए, ये 90 हो गया, ये 90 हो गया, और यहाँ पे ये वाला एंगल इस triangle में और ये इस triangle में ये वाला एंगल इक्वल हो गया। तो यहाँ पे किस टाइप के क्राइटेरिया को फॉलो करा है? एंगल एंगल सिमिलर हुआ कि नहीं हुआ? बोलो, एंगल एंगल सिमिलर हुआ ना, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ पे क्या लिखोगे? ये एंगल एंगल सिमिलरिटी के क्राइटेरिया को क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है। यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, एंगल एंगल सिमिलर हो जाएगा, एंगल एंगल सिमिलर हो जाएगा। भैया एंगल एंगल सिमिलर हो जाएगा, इट मीन्स क्या हो जाएगा, triangle, triangle A B D similar to triangle E C F. Okay, confirm है, तो ये प्रूव हो गया, हेंस प्रूव्ड। ओके, क्लियर है कि नहीं, बात समझ में आ गई ना? बस आपको क्वेश्चन को पढ़ना है, डायग्राम दे रखा है तो बहुत ही अच्छी बात है, डायग्राम को ऑब्जर्व करिए, डायग्राम में जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है उसको लिखिए, और उसके बाद जिस पर्टिकुलर triangle को आपको सिमिलर प्रूव करना हो तो जो सिमिलर, सिमिलरिटी का क्राइटेरिया है, angle angle similar, side angle side similar या साइड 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 सिमिलर, तो उसी को आप सोचोगे कि उसी के बारे में सोचोगे क्या इन दोनों triangle में जिसको सिमिलर प्रूव करना है कुछ ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा है, उसी के बारे में सोचोगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखो क्या है, हमने, अ, जो इन्फॉर्मेशन दे रखी थी उसी के बिहाफ पे यहाँ पे सोचा और इन दोनों triangle को ऑब्जर्व किया, क्योंकि डायग्राम ड्रा करना, ठीक है, डायग्राम दिया हुआ है तो उसको भी हमको अच्छे से, अ, ड्रा कर लेना है। उसके बाद फिर हम लोग उसी जो चीज़ को सिमिलर प्रूव करना है उसी को ऑब्जर्व करना है उस डायग्राम में, और उसी को सिमिलर प्रूव करना है। तो सारी चीज़ें दे रखी होंगी, ऐसा नहीं कि कुछ नया नहीं होगा कि हाँ, अ, कुछ इन्फॉर्मेशन इनकम्प्लीट नहीं होगी जिससे कि आपका क्वेश्चन ना हो पाए। ओके, बात समझ में आ गई ना? चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, यहाँ पे आपके सामने क्वेश्चन है, Side A B and B C and median A D. देखो ए से बी, अच्छा ये आपका बी है, ये आपका क्या है, दैट इज बी है। A B C and P Q R, A B समझिएगा अच्छे से, A B B C and median. Median क्या होता है, मीडियन क्या होता है, मीडियन एक ऐसी साइड है जो अपोजिट साइड को दो इक्वल पार्ट पर डिवाइड करती है, दैट इज मीडियन। ओके, तो यहाँ पे ये ए डी मीडियन है, तो जाहिर सी बात है बी डी की इक्वल टू क्या होगा, B D is equal to क्या होगा, डी सी होगा, B D equal to D C होगा। फिर आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, in triangle A B C are respectively proportional to the side P Q, Q R and median P M. यहाँ पे पी एम मीडियन है, मतलब इसकी वैल्यू इसके इक्वल है, तो that is Q M is equal to M R हो जाएगा, Q, Q M is equal to M R हो जाएगा। ओके, मीडियन का मतलब क्या है कि A D is the median, it means D is the mid point of B C, या अदर लैंग्वेज में B D is equal to D C. यहाँ पे पी एम क्या है, दैट इज मीडियन, तो जाहिर सी बात है ये जो क्यू से एम होगा, एम से आर, ये आपस में इक्वल होगा। हाँ या ना, बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? अब देखो क्या करना है, ये जो प्रोपोर्शनल का यहाँ पे बता रहा है ना कि जो ए बी और B C and median A D of triangle A B C are respectively proportional to the side P Q, Q R and median P M. तो जो इंफॉर्मेशन यहाँ पे दे रखी है बच्चा, पहले हम लोग उसको लिखते हैं। यहाँ पे जो गिवन इंफॉर्मेशन है, कह रहा है कि जो इस पर्टिकुलर triangle की जो साइड ए बी है वो किसके प्रोपोर्शनल है, ये पी क्यू के प्रोपोर्शनल है। बिल्कुल सही जवाब, किसके प्रोपोर्शनल है सर, पी क्यू के प्रोपोर्शनल है। इज इक्वल टू यहाँ से जो बी सी है, बी सी किसके प्रोपोर्शनल है, क्यू आर के प्रोपोर्शनल है। और सर जो मीडियन ए डी किसके प्रोपोर्शनल है, ए डी पी एम के प्रोपोर्शनल है। यस आर नो, बोलो, ये बात समझ में आ गई ना भाई। यहाँ पे जो इन्होंने बोला है ये लैंग्वेज फॉर्म में हमने इसको सीधे एक लाइन में इस चीज़ को लिख लिया, ये इन्फॉर्मेशन, ये गिवन इन्फॉर्मेशन है। अब आगे क्या क्या है, सो that, पढ़िए क्वेश्चन, सो that आपको प्रूव करना है, सो that triangle, कौन सा triangle भैया, A B C, A B C similar है, ए बी सी सिमिलर है किसके, triangle पी क्यू आर के। बहुत ही अच्छे से पढ़ना है, घबराने की जरूरत नहीं, ना परेशान होने की ज़रूरत है, आपको अच्छे से चीज़ों को सीखते हुए पढ़ना है। आप परेशान तभी होंगे जब चीज़ें सीख नहीं रहे होंगे। तो जो चीज़ें मैं बोलता हूँ उसको अच्छे से ध्यान से सुनिए और डायग्राम में चीज़ों को ऑब्जर्व करिए, ठीक है। कोई इंसान कभी भी किसी भी सब्जेक्ट से या किसी भी प्रॉब्लम को लेकर के उबता कब से, जब उसमें उसका इंटरेस्ट नहीं बनता है तभी उबता है ना कि हो क्या रहा है, है ना। तो चीज़ों को समझिए, जो चीज़ें मैं बोलता हूँ ना उसको समझिए, जो इन्फॉर्मेशन गिवन है लैंग्वेज फॉर्म में उसको मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे। ये हो गया आपका, हुआ कि नहीं हुआ? तो यहाँ पे जो इन्होंने बोल रखा था कि भैया A B B C and median A D of a triangle A B C are respectively proportional to the side P Q Q R and median. तो A B upon P Q है, B C upon Q R है and A D upon P M है, रेशियो है, प्रोपोर्शनल है। ओके, चलिए अब देखो ये बात प्रूव करना है भाई, ए बी सी किसके सिमिलर है, पी क्यू आर। तो A B C, A B C ये दिख रहा है और पी क्यू आर ये दिख रहा है। अब यहाँ पे ये रेशियो कुछ ऐसा दिख रहा है। अब क्या करोगे, अब क्या करोगे भाई, A B upon P Q दे रखा है और बी सी अपान क्या है, बी सी अपान क्यू आर है, ठीक है, और A D upon P M है, और यहाँ पे ए डी है, ए डी एंड यहाँ पे गिवन इंफॉर्मेशन में क्या है, ए डी मतलब यहाँ पे D B is equal to क्या है, D B is equal to, D B is equal to that is D C, that is D C, मतलब डी बी किसके इक्वल है, बी डी किसके इक्वल है, बी डी डी सी के इक्वल है, and Q M, Q M किसके इक्वल है, that is Q M is equal to M R, क्योंकि मीडियन है। अब देखो यहाँ पे एक्चुअली में सिमिलर प्रूफ करना है, इन दोनों triangle को सिमिलर प्रूफ करना है। तो सिमिलरिटी का क्राइटेरिया आपके माइंड में आ गया, जो भी, अ, मैंने बता रखा है, angle angle similar, side angle side similar या साइड साइड सिमिलर, ठीक है। तो यहाँ पे ये ए बी कहाँ है सर, ए से बी ये है, तो इसको लिखता हूँ मैं, ठीक है। हम लोग इस पे सोल्यूशन पे बात कर रहे हैं, ठीक है। ए बी कहाँ है, ये हो गया सर, और पी क्यू, पी क्यू तो पी क्यू है, बी सी सर, बी से सी आप दौड़ते हुए बी से सी चले जाइए, या फिर सिंपल सी बात है, इसको लिख लो पहले, अच्छा बी से सी जो इन्फॉर्मेशन गिवन है उसको लिखो पहले, ओके, ठीक है। तो बी से सी अपॉन क्यू आर, हमने क्या किया कि जहाँ पे जो ये, अ, कंडीशन दे रखी थी इसमें से हमने दो रेशियो को एक साथ ले लिया, यहाँ पे दो रेशियो को हमने एक साथ लिया है बेटा। अब देखो इसी को थोड़ा सा हम लोग कैलकुलेशन करते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं कि हाँ यार यहाँ पे कुछ वैसा क्रिएट करना है, यहाँ पे जो एंगल एंगल सिमिलरिटी है, साइड एंगल साइड सिमिलरिटी है या साइड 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 सिमिलरिटी है, उसी के बारे में सोचना है और वैसा कुछ इन दोनों डायग्राम में दिखना चाहिए। तो आपने कहा सर यहाँ पे ये दोनों रेशियो लिया और दोनों रेशियो लेने के बाद कुछ यहाँ पे खुराफात तो दिमाग में हो चली रही है, ठीक है। तो आपने कहा दोनों रेशियो ले लिया तो ए बी तो ठीक है भाई, ए बी है, कोई एतराज़ नहीं, पी क्यू ए बी इसमें कोई भी एतराज़ नहीं। हाँ बी सी आया तो इसको हमने कहा ठीक है, बी सी अगर आया गया है तो बी सी को मैं चेंज कर सकता हूँ। बी सी को चेंज करने का मतलब क्या है सर, बी से सी चले जाइए या two times of B D. अब इसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए, two times of B D, क्योंकि ये बी डी क्या है, मिड पॉइंट है, तो चाहे बी से सी लिखो चाहे बी डी को दो से मल्टीप्लाई करके लिख दो, बात तो एक ही है ना। और ऐसे ही क्यू आर के बारे में जब मैं क्यू आर के पास आया तो क्यू आर के पास आया तो आपने कहा सर क्यू आर के पास अगर आप यहाँ पे आ गए हैं तो इसको क्यू आर को two times of Q M लिख लो, two times of Q M, ठीक है। एक काम और करो, यहाँ पे ये जो हमने यहाँ दो का रेशियो लिया है तीनों को ले लो, ठीक है, यहाँ पे तीनों को ले लो, किसको, A D, A D upon P M, जो रेशियो गिवन था उसको ले लिया, A D upon P M, Okay, A D upon P M. अब देखो यहाँ पे बी सी को मैंने क्या लिखा, सोचो बी से सी, बी से सी, इसको 2 टाइम्स ऑफ बी डी लिख दिया, क्योंकि भाई D is the mid point. तो यहाँ पे बी से सी की जो लेंथ होगी, अगर डी मिड पॉइंट है तो बी से सी जो होगा आपका वो 2 टाइम्स ऑफ मीडियन हो जाएगा। अगर आपको ऐसे सीधा सीधा नहीं समझ में आया तो आप ऐसे समझिए, ये बी है और ये सी है, ये डी क्या है, मिड पॉइंट है। मान लो कुछ देर के लिए बी डी की जो वैल्यू है 6 सेंटीमीटर है और ये डी मिड पॉइंट है तो ये 3 सेंटीमीटर होगा, ये भी 3 सेंटीमीटर होगा। तो इस 6 सेंटीमीटर को 2 इंटू थ्री लिख सकते हो कि नहीं, तो यहाँ पे हमने वही किया है, ठीक है। तो इस 2 से 2 को कैंसिल कर दीजिए और जब आपने ये कैंसिल कर दिया तो यहाँ पे कुछ इस तरह से कैलकुलेशन आ रही है, A B, A B upon P Q is equal to B D upon B D upon Q M is equal to A D, A D upon P M. Sir ये तो किसी triangle की याद दिला रहा है, ये किसी पर्टिकुलर triangle को फॉलो कर रहा है। किस triangle को फॉलो कर रहा है ये हमको देखना जरूरी है। ये किस triangle को फॉलो कर रहा है, ये सर क्यू एम है और ये पी एम है। देखो ये किसी भी पर्टिकुलर triangle की साइड का रेशियो है। आप देखते हैं किसका रेशियो है, सर ए से बी हो गया, पी से क्यू हो गया, ठीक है, ये ए बी हो गया, ये पी क्यू हो गया, और ये बी डी हो गया, ये बी डी हो गया, ये क्यू एम हो गया, और यहाँ पे ये ए डी हो गया, ये पी एम हो गया। तो ये triangle कैसा हो गया, सिमिलर हुआ कि नहीं हुआ? ये triangle कैसा हो गया, सिमिलर हो गया, क्योंकि यहाँ पे इस triangle में ratio of their corresponding side are equal. अगर किसी भी पर्टिकुलर triangle में ratio of their sides corresponding are equal, it means यहाँ पे किस टाइप के क्राइटेरिया को फॉलो कर रहा है बेटा, side side side, side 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 similar हो गया, साइड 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 सिमिलर हो गया। मतलब हम यहाँ पे लिख सकते हैं, we can write it triangle A B C, A, A B D, sorry triangle A B D, triangle A B D similar to triangle, uh, A B D ये हो गया एंड पी क्यू एम, ठीक है। पी देखो कहाँ है, देखो पी यहाँ पे है कि नहीं, तो P, P and Q and M, that is P Q M हो गया, triangle P Q and M हो गया। तो इससे फायदा क्या मिला, अभी हमारी बात तो प्रूव नहीं हुई ना, हम यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन दे रखा था हमने इसका यूज किया, यूज करके ये triangle आपस में सिमिलर हो गए, ये तो ये सिमिलर हो गए तो जाहिर सी बात है यहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल है तो सिमिलर हो गए, और जब सिमिलर हो गए तो करस्पॉन्डिंग एंगल भी तो इक्वल होते हैं। तो बी इक्वल टू क्या होगा, B equal to sir Q होगा, बी इक्वल टू क्या होगा, दैट इज क्यू। तो यहाँ पे हम लोग इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बेटा लिख सकते हैं angle A B D, angle A B D, angle A B D is equal to angle, angle P Q M, P Q M. Okay, yes और नो, यस और नो, बात समझ में आ गई नहीं? तो यहाँ से देखो ये ए, ए बी डी की जो वैल्यू, ये वाला एंगल है इसके इक्वल होगा, क्योंकि यहाँ पे ए बी डी हमारा इस triangle पी क्यू एम के करस्पॉन्डिंग एंगल है, और ये जो बी वाला एंगल है ये ए बी सी का भी एंगल है, और जो क्यू वाला एंगल है ये पी क्यू आर का एंगल है। अब थोड़ी सी अकल और लगाना है, इतनी सी बात आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। एकदम आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ों के बारे में सोचना है, ठीक है। एक अप्रोच डेवलप करना है कि हाँ यहाँ पे जो प्रूव करना है वो कैसे यहाँ पे हो सकता है, किस तरह से हम लोग वहाँ पे प्रॉब्लम जो भी दे रखी होगी कैसे हम लोग वहाँ पे, अ, थिंकिंग पावर आपकी कैसी होनी चाहिए कि वहाँ पे उसके बारे में सोचोगे और उस क्वेश्चन को इजीली आप सॉल्व कर लोगे। बोलो क्लियर हुई बात नहीं, यस और नो? अब समझिए बात को, जब इतनी सी बातें समझ में आ गई, मतलब ये मेन प्रॉब्लम हो गई कि बी किसके इक्वल है, क्यू के। अब देखो यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, अब triangle लेंगे कौन सा, ए बी सी। समझिएगा, in triangle, in triangle A B C and triangle P Q R, P Q R. अब बेटा बताओ ये बी वाला एंगल क्या, हमने इस बड़े जिस triangle को सिमिलर प्रूव करना था मैंने अब इस बार उस पर्टिकुलर triangle को लिया, ठीक है। तो एंगल ए बी सी किसके इक्वल आ गया, angle A B C is equal to angle P Q R, P Q R, P Q R आ गया। ये हमने एबव प्रूफ किया है, एबव प्रूफ, ठीक है, इसको मैंने एबव प्रूफ कर रखा है, ठीक है। देखो यहाँ पे प्रूफ किया कि नहीं किया। अब देखो यहाँ से क्या, जो इन्फॉर्मेशन पहले से दे रखी थी ना, देखो ये वाला एंगल बेटा, ये वाला एंगल इसके इक्वल मैंने एबव प्रूफ किया कि नहीं किया। अच्छा ये वाला एंगल किन दो साइड को लेकर के बन रहा है, आपने कहा सर ये वाला एंगल ए बी को लेके बन रहा है और बी सी को लेके बन रहा है। तो आप याद करो यहाँ पे A B, A B upon P Q और B C upon Q R, इन दोनों रेशियो को हम यहाँ से उठा लेते हैं। जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन हमको पहले से दे रखा है ना, A B upon P Q, B C upon Q R is equal to A D upon P M, तो यहाँ से इस रेशियो को यहाँ से ले लेते हैं। तो ये इन दोनों को लेंगे किसको, A B upon P Q is equal to B C upon Q R. तो यहाँ से बेटा देखो A B upon P Q, A B upon, A B upon P Q is equal to A B upon P Q equal to B C upon Q R. Okay, अब देखो ध्यान समझिएगा, हमने क्या बताया था कि जिसकी एंगल इक्वल है, ये एंगल इक्वल है, ठीक है, ये एंगल इक्वल है और इसका इसका रेशियो, इसका इसका रेशियो, देखो इस बी सी को इधर ले आओ, तो बी सी को पी क्यू के प्लेस पे ले आओ, ये वाला और ये आपस में इनकी पोजीशन इंटरचेंज करना है, मतलब पी क्यू यहाँ पहुँच जाएगा बी सी की जगह और पी, अ, पी क्यू बी सी के प्लेस पे पहुंच जाएगा और पी क्यू के प्लेस पे बी सी, ये आपस में इंटरचेंज हो रहा है, ठीक है। ये वाली वैल्यू, ये वैल्यू, ये वैल्यू आपस में इंटरचेंज हो रहे हैं। तो यहाँ पे भैया आ गया बी सी, यहाँ क्या आ गया बी सी, और ये क्या है पी क्यू, यहाँ पहुँच गया सर। इससे फ़ायदा क्या हुआ, फ़ायदा भी तो सोचना है, इससे फ़ायदा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, तो ये भी देखना है सर। ये कुछ ऐसा निकल के आता है, जब ऐसा निकल के आया तो थोड़ा सा क्लिक किया कि हाँ यार ऐसा कुछ तो होता है, ऐसा कुछ तो होता है। तो देखो यहाँ पे ये ए बी, ए से बी, ए बी हुआ, देखो यहाँ पे ए से बी हुआ, ए से बी हुआ भाई, ए से बी हुआ और बी सी हुआ, इसका रेशियो, और पी से क्यू का रेशियो, पी से क्यू का रेशियो, और यहाँ पे इससे क्यू से आर का रेशियो, और ये बीच वाला एंगल। तो ये किस टाइप के क्राइटेरिया को फॉलो कर रहा है, ये किस टाइप के क्राइटेरिया को फॉलो कर रहा है, साइड एंगल साइड के क्राइटेरिया को फॉलो कर रहा है, इसकी याद दिला रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये साइड एंगल साइड के क्राइटेरिया को फॉलो कर रहा है, मतलब साइड एंगल साइड क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा। साइड एंगल साइड क्या होगा, सिमिलर होगा। ये साइड एंगल साइड सिमिलर हो जाएगा। कौन, triangle A B C, triangle A B C and triangle P Q R. तो triangle A B C, triangle A B C similar to triangle P Q R. Yes और नो, क्लियर है बात कि नहीं, कंफर्म है, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? ओके, चलिए इतनी सी बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, अब इतना भी अच्छा नहीं था, मतलब बस ये है कि आपको क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना था और पढ़ने के बाद चीज़ों को ऑब्जर्व करना था, जो इन्फॉर्मेशन गिवन थी उसको आपको लिखना था, ठीक है। उसके बाद फिर उसको हम लोग सॉल्व कर लेना था, ठीक है। एक बार एट रैंडम और देख लीजिए, यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन दे रखी थी, A B upon P Q equal to B C upon Q R equal to A D upon P M. हमने यहाँ पे ये रेशियो लिया और बी सी को two times of B D, Q R को टू टाइम्स ऑफ क्यू एम ये लिख दिया। इसको लिखने से ये किसी भी triangle के साइड के रेशियो हैं तो ये आपस में ये triangle क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे। सिमिलर होने के बाद ये रिजल्ट आ गया, ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, ये बी इक्वल टू क्यू हो जाएगा और बी इक्वल टू क्यू हुआ तो ये बी इस अगर हम लोग होल triangle की बात करेंगे तो ए बी सी, ये बी इक्वल टू क्यू हो गया, तो ये ए बी सी का भी एंगल है और P Q equal to, a, B है, तो यहाँ पे ये पी क्यू आर का भी एंगल है। तो यहाँ पे साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से A B C similar to P Q R हो गया। क्लियर है ये बात, यस और नो, कंफर्म है? चलिए इतनी सी बातें आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए यहाँ पे D is the mid point, uh, sorry, D is a point on the side BC of a triangle ABC such that ADC is equal to BAC, so that, uh, CA square is equal to CA square is equal to, so that CA square is equal to CB into CD.
ठीक है, तो अब देखिए सबसे पहली बात तो क्या है, यहाँ पे डायग्राम को ड्रॉ करना है। D is a point on the side B C of a triangle A B C. तो सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, triangle ए बी सी को बनाएंगे, triangle ए बी सी को बनाएंगे। ये triangle हो गया, ठीक है, ये triangle हो गया। अब देखो यहाँ पे triangle ए बी सी बन गया। यहाँ पे नेमिंग बेटा कर दो ए बी सी, यहाँ पे नेमिंग किया A B and that is C. D is a point on the side B C, D कहाँ पे है, डी बी सी पे है, ठीक है। D is a point on the side B C of a triangle A B C such that A D C, A D C ये वाला एंगल ए डी सी किसके इक्वल है, A D C equal to B A C, B A and that is C, ये पूरा कंप्लीट एंगल है। यस और नो? इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे डायग्राम को मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। जो इंफॉर्मेशन दे रखी उसी के भी यहाँ पे डायग्राम को यहाँ पे ड्रॉ करना है और फिर ये हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हुआ कि ये जो वाला एंगल है किसके इक्वल होगा, बी ए सी के इक्वल होगा। किसके इक्वल होगा, बी ए सी के इक्वल होगा। ये एंगल इसके इक्वल हो जाएगा। तो so that C A square, C A कहाँ है भाई, अब देखो यहाँ पे सी ए, देखो यहाँ पे सी ए ये हुआ, सी से ए, सी यहाँ पे, ए यहाँ पे सी ए, सी ए ये हुआ, सी ए स्क्वायर किसके equal, C B, C B कहाँ है, सी से बी, ये पूरी कंप्लीट साइड, और सी से डी ये। तो अब इसको देख करके जो यहाँ पे प्रूव करना है, इसको देख करके क्या लॉजिक समझ में आ रहा है कि इस ए बी सी को सिमिलर प्रूव करना होगा ए डी सी के। अगर ऐसा होगा तभी उसी में रेशियो लिया हुआ, लिया गया होगा तभी ये आएगा। ओके, तो अब देखो यहाँ पे हम लोग इसके सोल्यूशन में बात करते हैं। तो हमने इस triangle को लिया N triangle, N triangle A B C and triangle A D C, समझिएगा A B C and triangle A D C, A B C ये हो गया एंड ए डी सी ये हो गया। तो अब बेटा बताओ यहाँ पे इस बड़े वाले triangle में जो आपका ये वाला एंगल है, है ना, angle B A C is equal to angle A D C. Sir ये तो इंफॉर्मेशन गिवन थी, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, दैट इज गिवन। अच्छा एक बात और सर, ये वाला एंगल जो है ना, ये वाला एंगल आपको दिख रहा होगा, ये सर दोनों में कॉमन है, क्योंकि देखो यहाँ से ए सी डी और बड़े वाले triangle में ए सी बी, तो यहाँ से क्या लिखोगे, A C D is equal to angle A C B. ये सर दोनों में क्या है, कॉमन है, दोनों में क्या है, कॉमन। तो ये एंगल एंगल सिमिलरिटी के क्राइटेरिया को फॉलो कर रहा है। ये एंगल एंगल क्या हो गया, सिमिलर हो गया, ये एंगल एंगल सिमिलर हो गया। तो इसका क्या मतलब है, यहाँ पे ये दोनों triangle एंगल एंगल सिमिलर हो गए। अब देखिए एक्चुअल में क्या है कि इन दोनों triangle को हम लोग सीक्वेंस में लिखते हैं। सीक्वेंस में मतलब ये कि जो करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है उसके बिहाफ पे यहाँ पे लिखते हैं। ऐसा करने से रेशियो लेना हमारे लिए बहुत ही इजी हो जाएगा।
ठीक है, अब देखिए कैसे करना है। ये सिमिलर हो गए, बात समझ में आ गई, क्योंकि एंगल एंगल सिमिलरिटी के क्राइटेरिया को फॉलो कर रहा है, क्योंकि ये वाला एंगल कॉमन हो जाएगा और ये एंगल आपको दिया हुआ है, तो ये गिवन इन्फॉर्मेशन है, तो ये एंगल एंगल क्राइटेरिया से क्या हो जाएगा, that is similar to each other. Okay, clear है कि नहीं? आप देखो यहाँ से लिखने का तरीका समझिए, triangle को हम लोग सिमिलर कैसे लिखेंगे, आपके सामने यहाँ पे सारी चीजें हैं। इस बड़े वाले triangle में जो यहाँ पे लार्जर triangle है, इसका ए एंगल और इस वाले का डी एंगल, छोटे वाले का ए इक्वल टू क्या था, डी है कि नहीं, और यहाँ पे बड़े वाले का सी, लार्जर triangle का सी एंगल और स्मॉलर का भी सी। अब बड़े वाले का कौन सा बचा, ए हो गया, सी हो गया, बचा बी, तो यहाँ पे बी लिख देंगे। और स्मॉलर का क्या बचा, डी हो गया, सी हो गया, तो कौन सा बचा, ये ए, मतलब अब अगर देखा जाए तो ये ए एंगल बचा। तो ये लिखने का मेथड हो गया। ऐसा लिखने से क्या फ़ायदा है, ऐसा लिखने से कुछ ना कुछ तो फ़ायदा होगा, बिना फ़ायदा के तो मैं कुछ काम करता हूँ नहीं। तो फ़ायदा क्या है, प्रॉफिट क्या है, ऐसे लिखने से रेशियो लेना हमारे लिए बहुत ईजी हो जाएगा। हम सोच पाएंगे कि यहाँ पे जो रेशियो के कंडीशंस बनेंगे, जो थ्री रेशियोज आते हैं करस्पॉन्डिंग ऑफ their sides के जो रेशियो आते हैं वो क्या हो सकते हैं। फिर एक बात समझिएगा, इस वाले triangle का, लार्जर triangle का ए एंगल किसके इक्वल, इसके, ये सी इसमें भी और सी इसमें भी, ये कॉमन हो गया। और फिर बड़े वाले triangle में, क्योंकि अगर हमने यहाँ पे लार्जर triangle से स्टार्ट किया तो लार्जर triangle के बारे में पहले इन्फॉर्मेशन देंगे, फिर स्मॉलर triangle की इन्फॉर्मेशन देंगे। जो बी वाला लार्जर triangle का होगा ये किसके इक्वल होगा, यहाँ पे छोटे वाले का इसके इक्वल होगा, ए के इक्वल होगा। अब जब ये आ गया तो सिमिलर हो गया, तो सिमिलर हो, हो जाएगा तो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल आएगा। मतलब पहले वाले का दो, देखिए समझिएगा बात को बेटा, पहले वाले का दो मतलब ए से सी, ओके, अपॉन इसका पहले वाले का दो डी से C, is equal to, is equal to यहाँ पे लास्ट का दो सी से बी, यहाँ पे लास्ट का दो सी से ए, और एक और आ जाएगा first and last A and B, A and B, तो यहाँ से ए एंड बी आ जाएगा और यहाँ पे डी एंड ए आ जाएगा, डी एंड ए आ जाएगा। ठीक है, अब एक्चुअल में देखिए यहाँ पे क्या प्रूव करना है, C A square equal to C B into C D. तो आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे ये थ्री रेशियो आएंगे, किसको लेने से फायदा है, किस पर्टिकुलर रेशियो को मैं ले लूँ तो यहाँ पे मेरा फायदा हो जाए, प्रूव हो जाए कि यहाँ पे क्या होने वाला है। तो आपने कहा सर फर्स्ट और सेकंड ले लीजिए, भाई फर्स्ट और सेकंड लेने से आपका फायदा हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा भाई, अपना तो मैं फायदा सोचता हूँ ना, प्रॉफिट किसमें है, तो इसको हमने लिया। तो यहाँ से देखो फर्स्ट एंड सेकंड, यहाँ पे ये रेशियो लिया, तो इसको मैं यहाँ पे कंटिन्यू करता हूँ, A C upon D C is equal to C B upon C A.
ए सी और सी में अंतर नहीं है, ठीक है, ये मत समझिए कि ये ए सी लिखा हुआ, बस यहाँ पे, अ, ऑर्डर ही चेंज है, कोई दिक्कत नहीं। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो ए सी इंटू क्या हो जाएगा, ए सी इंटू ए सी आ जाएगा, is equal to D C into C B हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या आएगा, ए सी इंटू ए सी क्या जाएगा, ए सी इंटू ए सी या सी ए इंटू सी ए जो भी है, ये आपका A C square is equal to क्या जाएगा, D C into C B आ जाएगा। A C square is equal to D C into D C into क्या होगा, सी बी होगा। डी सी इंटू क्या होगा, सी बी होगा। यही हमको प्रूव करना था। अब इसको अच्छे से हम समझिएगा, हमको यही प्रूव करना था, A C square equal to D C into C B. अब देखो हम यहाँ पे दिखाते हैं ए सी स्क्वायर, अब यहाँ पे ये सी ए स्क्वायर लिखा तो यहाँ पे सी ए कर सकते हो, no problem, is equal to C B into C D. यहाँ पे क्या है, सी बी, सी से बी इंटू सी डी, सी से B into C D, okay, C से B into C D. Clear है कि नहीं बात, यस और नो। तो यहाँ पे हमने इसको सिमिलर प्रूव किया और सिमिलर प्रूव करने के बाद यहाँ से रेशियो लिया, और ये जो लिखने का मेथड है ना, ये, ये जो लिखने का मेथड है आप इसको ध्यान में रखना है, इसको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे क्या करना है, ठीक है। तो ये that is important. Similar prove हो गया, एंगल एंगल क्राइटेरिया से सिमिलर हो गया, तो यहाँ पे सीक्वेंस में लिख लो, और सीक्वेंस में लिखने के बाद, सीक्वेंस में लिखने के बाद यहाँ पे क्या होगा, ये एंगल एंगल सिमिलरिटी से, एंगल एंगल सिमिलरिटी से क्या होगा, यहाँ पे ये सिमिलर हो गया, और सिमिलर होने के बाद यहाँ पे क्या होगा, ये रेशियो ले लिया, रेशियो लेने के बाद जो पार्ट प्रूव करना था, अब जैसे हमको फर्स्ट और सेकंड लेने से हमारा फायदा था तो इसे ले लिया हमने। ओके, क्लियर है कि नहीं, कंफर्म है? ओके, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 14, इसको समझते हैं। Side A B and A C and median A D of a triangle A B C are respectively proportional to the side PQ and PR and median PM of another triangle PQR, so that ABC is triangle ABC is similar to PQR। ठीक है, अब यही सेम लैंग्वेज ऐसे ही कुछ अभी क्वेश्चन नंबर हम लोग डिस्कस किए थे क्वेश्चन नंबर 12 पे, ठीक है, लेकिन उसमें थोड़ी सी चेंजेस थे, उसमें से थोड़ा सा चेंजेस थे। तो अब देखो यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन गिवन है इसके अकॉर्डिंग मैं डायग्राम को पहले बनाता हूँ। डायग्राम को पहले यहाँ पे ड्रॉ किया, अच्छे समझिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चीज़ें सब पैरेलल चलती हैं, किसी में कोई डिफरेंस नहीं है, सब कुछ पैरेलल वैसे चलता है। ये हो गया, यहाँ से triangle बना लिया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे नेमिंग कर देता हूँ बेटा, ये ए हो गया, दैट इज बी हो गया एंड दैट इज सी हो गया, A B C, A B C A हो गया, ओके। एंड यहाँ पे पी क्यू आर हो गया, पी क्यू आर हो गया। इसको सिमिलर प्रूफ करना है, समझिएगा बात को, इसको क्या करना है, इसको सिमिलर प्रूफ करना है।
इसको क्या करना है, इसको सिमिलर प्रूव करना है। अच्छा यहाँ पे क्या है, A B A C and A D, तो A C, A B, A C and A D of a triangle A B C are respectively proportional to the side P Q. A B किसके प्रोपोर्शनल है सर, ए बी के अपान में तो पी क्यू आएगा, ए बी के अपान में क्या आएगा, पी क्यू आएगा। तो यहाँ से गिवन इंफॉर्मेशन में यहाँ पे लिख लेते हैं, गिवन इंफॉर्मेशन में A B upon P Q आ गया is equal to A B upon P Q आ गया, और ए सी अपान क्या आएगा, ए सी अपान पी आर आएगा, और ए डी अपान क्या आएगा, ए डी अपान क्या आ जाएगा, ए डी अपान पी एम आ जाएगा, पी एम आ जाएगा। ओके, तो A B and A C and median, median A D, तो देखो ए से डी ये मीडियन हो गई, ए से डी, और यहाँ से पी से एम ये भी मीडियन हो गया, पी से एम ये भी मीडियन हो गया। ओके, तो ये मीडियन है, मीडियन का मतलब इसको इक्वल पार्ट में डिवाइड करना, मतलब बी से डी, मतलब बी से डी यहाँ पे बी से डी किसके इक्वल है बेटा, डी सी के इक्वल है, एंड क्यू से एम किसके इक्वल है, एम आर के इक्वल है। यस और नो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे समझिएगा। ये डायग्राम यहाँ पे ड्रॉ किया, डायग्राम ड्रॉ करने के बाद ये इन्फॉर्मेशन लिख लिया, क्योंकि यहाँ पे ए बी प्रोपोर्शनल है पी क्यू के, ए सी प्रोपोर्शनल है पी आर के, and A D is proportional to P M. Okay, clear है कि नहीं? यस और नो, कंफर्म है ना? आप देखो यहाँ पे करना क्या है, अब अभी तो इतनी कहानी हो गई, हमको triangle प्रूव करना है। अच्छा देखो यहाँ A B, A B sir ये हो गया, यहाँ पे मेंशन कर लेते हैं ऐसे तो और अच्छे समझ में आएगा। पी क्यू ये हो गया, और ए सी ये हो गया सर, ए सी सी ये हो गया, और पी आर ये हो गया, ए डी ये है, और यहाँ पे ये ए डी और पी एम ये हो जाएगा। तो एक्चुअल में अब इस ए बी सी को प्रूव करना है triangle पी क्यू आर के क्या हो, सिमिलर हो। यहाँ पे प्रूव क्या करना है समझिएगा, prove that, prove that triangle A B C is similar to triangle P Q R. Okay, triangle P Q R, clear है बात नहीं? तो अब देखो यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे हमको कंस्ट्रक्शन की रिक्वायरमेंट होगी। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, सिमिलर प्रूव करने के लिए यहाँ पे हमको कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा, और कंस्ट्रक्शन में क्या करना पड़ेगा, produce A D, produce A D, A D को प्रोड्यूस किया कहाँ तक, ई तक, और ए डी इज इक्वल टू ये, समझिए बात को, ए से D, A D produce, A D is equal to D, और P M is produce, इसको एन दे दे, P M is equal to M N, ठीक है। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना पड़ा, कंस्ट्रक्शन में क्या करना पड़ा देखिएगा, समझिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे समझना, कुछ भी नहीं है, मतलब बस यहाँ पे कंस्ट्रक्शन के बिना ये क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। तो यहाँ से हमने क्या लिखा, produce, produce A D, A D to produce A D, produce A D, A D is equal to A D equal to A D E, produce A D, A D is equal to D E and produce A D and P M भी लिख लो यहाँ पे साथ ही साथ, A D and P M and P M is equal to M N. Okay, ये कंस्ट्रक्शन में किया। And join, join E C and N R, ये बेटा इसको ई से सी, ई से सी ज्वाइन कर दिया और यहाँ से हमने इसको ज्वाइन कर दिया। अब समझिएगा बात को, समझिएगा, ये हमने इतना किया। एक बार फिर अच्छे से देखिएगा डायग्राम को, हमने ए डी को आगे बढ़ाया, ए से डी यहाँ तक आना था, हम थोड़ा और रास्ता तय कर लिए, हमने कहा चलो ठीक है, डी से कहाँ तक जाना, ई तक, बस उतना ही जाना है जहाँ पे ए डी किसके बराबर हो जाए, डी ई के बराबर हो जाए, उतना ही हमको जाना है। और यहाँ से पी से एम, पी एम किसके बराबर हो जाए, एम एन के बराबर हो जाए। और फिर हमने ई से सी को मिला दिया और एन से आर को मिला दिया। इतनी सी बात क्लियर हुई कि नहीं, यस और नो। अब अगर इतना समझ में आ गया तो अब इसके आगे का स्टेप देखिए क्या करना है। अब कैलकुलेशन थोड़ा सा करना जा रहा हूँ। ये वाला triangle मैंने लिया और ये वाला triangle लिया, देखिएगा ध्यान से समझिएगा। इन triangle नेमिंग देखिएगा, A B D, A B D and triangle D E C, D E C, A B D ये लिया और डी ई सी। तो देखो ये वाला एंगल किसके इक्वल है, इसके इक्वल है, क्योंकि ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है। मतलब angle A B D is equal to, is equal to angle E D C, E D C, क्योंकि यहाँ पे ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है। वर्टिकली क्या है, अपोजिट एंगल है। ओके, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल आ गया, क्लियर बात नहीं। अब ये वर्टिकली अपोजिट एंगल हो गया। और देखो यहाँ पे ए से डी, ये ए है, ए से डी, ए से डी किसके इक्वल है, ए से डी किसके इक्वल है, ए से डी डी ई के इक्वल है। ए से डी किसके इक्वल है, ए से डी डी ई के इक्वल है। और देखो यहाँ से, अ, बी से डी किसके इक्वल है, डी सी के, ये किसके इक्वल है, ये किसके इक्वल है, डी सी के इक्वल है। तो बी से डी डी सी के इक्वल है। क्यों इक्वल होगा बेटा? क्योंकि सर डी, डी क्या है, मिड पॉइंट है। D is the mid point of B C, D B C का मिड पॉइंट है, तो यहाँ से ये हमारा ये इसके इक्वल हो गया और ये इसके इक्वल हमने कंस्ट्रक्शन के कंस्ट्रक्शन किया है तो उसके अकॉर्डिंग हो गया। तो इसका क्या मतलब, ये साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, साइड एंगल साइड, ठीक है। आपको कॉन्ग्रुएंसी भी दिमाग में चलनी चाहिए, जो भी आपने नाइन्थ क्लास पे पढ़ा होगा कॉन्ग्रुएंसी, तो ये साइड एंगल साइड का यूज करके क्या हो गया, साइड एंगल साइड कॉन्ग्रुएंट हो गया। साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से क्या हो गया, ये दोनों फिगर कॉन्ग्रुएंट हो गए, ठीक है। तो इसका क्या मतलब, ईसी की जो वैल्यू ईसी है, ईसी किसके इक्वल होगी सर, ए बी के इक्वल हो जाएगी। मतलब ये वाली साइड सीपीसीटी से क्या हो जाएगा, corresponding part of congruent triangle, ठीक है, फ्रॉम सीपीसीटी से क्या हो जाएगा, फ्रॉम सीपीसीटी से क्या होगा, सीपीसीटी से हो जाएगा आपका जो ईसी की वैल्यू है वो ए बी के इक्वल हो जाएगी। ईसी की वैल्यू किसके इक्वल होगी, ए बी के इक्वल हो जाएगी, corresponding part of congruent triangle हो जाएगा। यस और नो। अब इससे क्या फ़ायदा होगा, अब इससे भी तो फ़ायदा चाहिए, कुछ ना कुछ तो फ़ायदा लेना ही लेना है। तो अब देखो ये जब ये बात आ गई सामने निकल के, तो आप देखिए यहाँ पे आप अच्छे समझिएगा, देखो यहाँ से ये ए सी, ए सी अपॉन पी आर दे रखा है, मतलब देखो हमने अभी इस triangle पे चीज़ों को अप्लाई किया है ए और इस पे, है ना, तो ऐसे सिमिलरली पी एन आर पे भी अप्लाई करना है सेम। यहाँ पे आपको बहुत ही फास्ट बता देता हूँ, यहाँ पे जब ये अप्लाई करेंगे तो ये इसके इक्वल होगा और ये इसके इक्वल दे रखा है, है ना। यहाँ पे अच्छा चीज़ों को लिख लेते हैं, देखो हमने यहाँ पे क्या लिया, in triangle P M Q, P M Q, triangle P M Q and triangle R M N, triangle R M N, ये triangle ले लिया। तो देखो यहाँ पे ये वर्टिकल अपोजिट एंगल है कि नहीं, वर्टिकल अपोजिट एंगल है कि नहीं, तो angle P M Q is equal to क्या होगा, angle P, P M Q equal to angle R M, R M N. Reason क्या लिखेंगे, अपोजिट एंगल, यहाँ पे क्या है, अपोजिट एंगल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये अपोजिट एंगल हो जाएँगे। और यहाँ पे देखो क्या है, जो ये P से M है, P से M ये डिस्टेंस और M से N ये डिस्टेंस, देखो कंस्ट्रक्शन में मैंने यहाँ पे क्या किया है, इसको लिया है, तो P M is equal to एम एन हो जाएगा, बिल्कुल सही। और ये जो Q से M है, M से R के इक्वल होगा सर। Q से M है, Q से M is equal to M R के इक्वल होगा। तो ये किस टाइप के क्राइटेरिया से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, P M side angle side. तो यहाँ पे साइड एंगल साइड से ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, और कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा तो यहाँ से क्या हो जाएगा, from C P C T, C P C T congruent part of congruent triangle, corresponding part of congruent triangle. तो यहाँ से जो एन आर की वैल्यू होगी, ये वैल्यू किसके इक्वल होगी, पी क्यू के इक्वल होगी। N R is equal to P Q, N R is equal to P Q, yes और नो। ये बात समझ में आ गई ना। तो जो हमने फर्स्ट वाले triangle में किया था सेम चीज़ों को हमने यहाँ पे रिपीट कर दिया। अब आपके दिमाग में चला होगा इससे फायदा क्या हुआ, हमने इतनी सी कैलकुलेशन कर ली, इससे फायदा क्या हुआ। तो हमने कहा कुछ ना कुछ तो फायदा होगा ही होगा, रियल में अभी दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखो जो इन्फॉर्मेशन ये दे रखी थी ये वाली, तो ए बी, ए बी कहाँ है, उस triangle में होगा, और पी क्यू मतलब ये वाली साइड, पी क्यू मतलब ये वाली साइड। अच्छा ए सी, ए सी सी आपका कहाँ, उस triangle में, और पी आर मतलब पी से आर ये वाली साइड, और यहाँ से ये एन आर, ये रेशियो तो आया ही आया। तो यहाँ से ये A D upon P M, A से डी अपान पी एम। तो देखो यहाँ से ये triangle इसके कॉन्ग्रुएंट आ गया। सोचो तो ये रेशियो हम पहले इसको कॉपी करते हैं, जो ये रेशियो लिखा हुआ है ना बेटा, इसको हम लोग कॉपी करते हैं। अच्छे समझिएगा बात को, इस रेशियो को कॉपी करते हैं, A B upon P Q, A C upon P R, A B upon P Q, A B upon P Q, A C upon Q R, और क्या है, A D upon P M, A D upon P M. समझिएगा बात को, A D upon P M. अब इस रेशियो को दिमाग में चलाइए कि हाँ यहाँ पे जो हमने इतनी सारी कहानी प्रूव कर दी क्या है। अच्छा ए ई सी किसके इक्वल, सर ई सी की तो जो वैल्यू है ए बी के इक्वल, तो यहाँ पे ए बी के प्लेस पे क्या रख सकते हैं, ई सी रख सकते हैं, बिल्कुल सही जवाब। यहाँ पे हम लोग क्या रख सकते हैं, समझिएगा बात को बेटा, ए बी के प्लेस पे क्या रखोगे, ई सी रखोगे, ई सी हो गया सर। पी क्यू के प्लेस पे क्या रखोगे सर, एन आर रखोगे, एन आर हो गया। ए सी में कोई दिक्कत है नहीं, ए सी को ए सी रहने दो, और ये क्यू आर, और यहाँ पे जो ए डी दे रखा था उसको टू ए डी कर दिया, और जो पी एम दे रखा था उसको टू पी एम कर दिया। इससे फ़ायदा क्या हुआ, अब देखिए यहाँ पे रियल में देखिए, two A D, two A D का मतलब क्या है, डायग्राम में देखिए, देखो E C, E C upon N R और A C upon Q R, E C देखो ई सी ये अपॉन एन आर और A C upon P R, ये टू ए डी किया ना, तो ए डी को दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो हम इसको ए ई लिख सकते हैं, कंप्लीट साइड। और यहाँ पे पी एम को दो से मल्टीप्लाई कर दिया, ये पी से एम, तो हम लोग पी एन लिख सकते हैं, पी से कहाँ तक, एन तक, क्योंकि पी एम को दो से मल्टीप्लाई ऊपर नीचे किया ना तो कोई इफेक्ट आएगा नहीं रेशियो में, तो पी एम को दो से मल्टीप्लाई किया तो टू पी एन, मतलब यहाँ से पी से एन लिख सकते हैं और यहाँ से ए से ई, तो ए से ई पी से एन, ए से ई पी से एन, ए से ई, इसको ए से ई और ये पी से एन। तो इससे फ़ायदा क्या हुआ समझिएगा बेटा बात को, ए सी अपान क्यू आर और ये E C upon N R, E C upon N R. इतनी सी बात समझ में आ गई ना। ये एक रेशियो निकल के आया और ये एक रेशियो हमको क्या बताता है, ये रेशियो हमको क्या बताता है कि सर जो ये वाला triangle है ना, कौन सा, जो ये वाला triangle है, कौन सा triangle भैया, देखो ये बड़ा वाला जो हमने कंस्ट्रक्शन से बना है, ए ई सी किसके सिमिलर हो गया, पी एन आर के सिमिलर हो गया, A E C P N R, A E C triangle A E C similar to triangle P N R, okay, triangle P N R हो गया सर, पी एन आर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे पी एन आर हो गया। अच्छा ये बताओ अगर सिमिलर हो गया तो ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा, अब देखो यहीं पे क्वेश्चन खत्म करने वाला है, ये वाला एंगल किसके इक्वल हो गया, इसके इक्वल होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो इसको अगर नाम दे देते हैं that is one, है ना, that is one, तो इसको क्या नाम दे दिया, ये टू, तो ये वन इज इक्वल टू क्या होगा, टू होगा कि नहीं होगा, क्योंकि ये सिमिलर हो गया, तो सिमिलर होंगे तो करस्पॉन्डिंग एंगल भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो यहाँ पे इसको नाम दिया वन, मतलब वन इज इक्वल टू क्या होगा, दैट इज टू होगा। और देखो बेटा यहाँ पे, अब यहीं पे क्वेश्चन को खत्म करने वाला हूँ मैं, सिमिलरली लिख देना, जो कहानी यहाँ पे की हो ना, इधर भी कंस्ट्रक्शन करके यही सेम प्रोसेस को अप्लाई करोगे, लेकिन सिमिलरली लिख दोगे। इसको अगर मान लो मैं टू मानता हूँ, इसको मान लो यहाँ से अच्छा टू हो गया ना, इसको मैं थ्री मानता हूँ, इसको मैं फोर मानता हूँ, तो थ्री is equal to four होगा कि नहीं होगा, सिमिलरली, क्योंकि सेम प्रोसेस रिपीट करोगे। जो हमने यहाँ पे ई से इसी को मिला करके या एन से आर को मिला करके प्रोसेस को रिपीट किया तो थ्री इक्वल टू फोर आएगा। अब वन इक्वल टू क्या आ गया, टू आ गया, क्योंकि यहाँ सिमिलर था। तो अब देखो L H S L H S में ऐड कर दो और R H S R H S में, तो वन प्लस का three is equal to two plus का फोर, यस सर। और वन और थ्री मिलकर क्या बना रहा है, वन और थ्री मिलकर के एंगल ए बना रहा है, और टू एंड फोर मिलकर के एंगल पी बना रहा है, यस सर ये बनाया।
और ये बनाया तो एक बात समझ में आ गई, देखो यहाँ पे A is equal to P, ये वाला एंगल किसके इक्वल आ गया, ये कहानी प्रूव करने के लिए हमको इतना सब कुछ करना पड़ा, ए इक्वल टू पी आ गया। और देखो ए इक्वल टू पी आ गया तो ए वाला एंगल किसको लेके बनना है, ए बी को और ए सी को। तो देखो यहाँ पे ए बी और ए सी का रेशियो ये वाला देखो, इन दोनों को ले लो, और यहाँ से ए सी अपान पी आर, तो ए इक्वल टू पी आ गया, और A B upon P Q, A B upon P Q equal to A C upon P R, ये दे रखा है। तो यहाँ से क्या जाएगा, ए इक्वल टू हमने पी प्रूव किया, हमने ए इक्वल टू क्या प्रूव किया, ए इक्वल टू भैया पी आ गया, ए इक्वल टू पी आ गया। और यहाँ से, यहाँ से A B, A B, A B upon, A B upon क्या है, जो रेशियो दे रखा है, ए से बी, ए से B upon P Q, A B upon P Q, A C upon P R, A B upon P Q, A B upon P Q और ए सी अपान पी आर। तो हमने देखो यहाँ पे अरेंज कर दिया, ए सी को यहाँ पे ले आए, तो ए से बी, ए से सी इज इक्वल टू पी से क्यू एंड पी से आर। तो यहाँ पे ये साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, सिमिलर। तो triangle ए बी सी क्या होगा, A B C is similar to triangle P Q R, yes और नो। मतलब सोचो मैंने यहाँ पे इस बात को प्रूव किया बेटा, और किस इतना जो सारी कहानी मैंने किस लिए की, ये वाला पी एंगल ए के इक्वल करने के लिए करनी पड़ी। बात समझ में आ गई ना, कंफर्म है, ओके, एकदम क्लियर है ना। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, क्वेश्चन फिफ्टीन क्या कह रहा है कि ये क्वेश्चन है a vertical pole of the length six metre cast a shadow four metre, ठीक है। यहाँ पे हम लोग डायग्राम बना लेते हैं, that is A B and C, ठीक है। ये क्या है, six metre cast a shadow four metre, तो ये सिक्स मीटर है, इसकी शेडो कितनी है, फोर मीटर है। अब कह रहा है कि on the ground and the same time, same time की बात हो रही है, तो यहाँ पे कह रहा है कि a tower cast a shadow twenty eight metre, ये ट्वेंटी एट मीटर अगर इसकी शेडो है, that is P and Q and R, okay. तो यहाँ पे इसकी हाइट क्या होगी, हाइट, सपोज दैट हाइट हमने क्या मान लिया, दैट इज एच मान लिया, ओके। तो देखो अगर सेम टाइम की बात होती है तो जो ये वाला एंगल होता है ये इसके इक्वल होता है, ये वाला एंगल इसके इक्वल होता है, और टावर है यहाँ पे हाइट है तो ये नाइन्टी डिग्री होगा ही होगा। तो इसका क्या है, ये दोनों triangle कैसे होंगे, सिमिलर टू ईच अदर हो जाएंगे। क्यों होंगे, क्योंकि यहाँ पे एंगल ए किसके इक्वल है, एंगल आर के इक्वल है, क्योंकि किसी भी पर्टिकुलर सेम टाइम की बात हो रही है तो ये एंगल इक्वल होंगे, और angle B is equal to angle Q होगा, दैट इज नाइन्टी डिग्री, क्योंकि यहाँ पे टावर है तो यहाँ पे, अ, ग्राउंड से नाइन्टी डिग्री का एंगल बना रहा होगा, तो ये एंगल एंगल सिमिलर हो गया। ये क्या हो गया, एंगल एंगल सिमिलर हो गया। अब एंगल एंगल सिमिलर हो गया तो समझिएगा यहाँ पे वर्टिकल, वर्टिकल कितना है, सिक्स, रेशियो लेना है, वर्टिकल इसका अपान वर्टिकल इसका, Horizontal 4 upon horizontal 28, तो कितना आएगा, फोर सेवन जा twenty eight, by cross multiplication H is equal to six seven जा forty two, forty two metre आ जाएगा। तो यहाँ पे जो हाइट ऑफ द टावर होगी दैट इज 42 मीटर हो जाएगा। यस और नो, बात समझ आ गई ना। तो यहाँ पे vertical upon vertical upon vertical और हॉरिजॉन्टल अपॉन हॉरिजॉन्टल, यहाँ पे रेशियो ले लिया और रेशियो लेने के बाद यहाँ से क्या आ जाएगा, H is equal to 42 centimetre. Okay, confirm है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। If AD and PM are median of triangle ABC and PQR respectively, where triangle ABC is similar to triangle PQR, prove that AB upon PQ is equal to AD upon PM. अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। यहाँ से triangle बना लिया, ये triangle हो गया और यहाँ से ये triangle हो गया, ठीक है, ये triangle और ये ए, समझिएगा यहाँ पे नेमिंग कर देते हैं फटाफट। AD and PM are median, ठीक है, ये हमारा ए है, ये बी है, ये सी है, ये हमारा AD है, ये मीडियन है और यहाँ से ये AD मीडियन और यहाँ पे P है, ये Q है, ये R है, ठीक है। तो यहाँ से ये हमारा मीडियन है PM, मीडियन मतलब ये इक्वल इसके इक्वल होगा, ये इसके इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे गिवन इंफॉर्मेशन में क्या लिखना है, गिवन इंफॉर्मेशन में क्या लिखना है यहाँ पे देखिएगा, AD मीडियन है तो मतलब BD is equal to DC होगा and, uh, QM is equal to क्या होगा, MR होगा, ठीक है, ये हो जाएगा। और ABC similar to क्या होगा, triangle PQR, मतलब ये इंफॉर्मेशन दे रखी है, समझिएगा। ABC triangle ABC similar to triangle PQR ये दे रखा है, तो मतलब एंगल ए किसके इक्वल होगा, एंगल P के इक्वल होगा, एंगल P के इक्वल। एंगल B मिडिल वाला किसके इक्वल होगा, एंगल Q के इक्वल होगा, मतलब A वाला A के P के इक्वल और मिडिल वाला एंगल मिडिल के equal and angle C is equal to angle R हो जाएगा। यस और नो, क्लियर है बात नहीं। अच्छा एक बात और, करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी इक्वल होगा, मतलब यहाँ से ए बी पहले के दो ए से बी और यहाँ पे पहले के दो पी से क्यू, ओके, यहाँ पे लास्ट के दो बी सी, लास्ट के दो बी सी और यहाँ पे लास्ट के दो क्यू आर, ठीक है भाई, पहले के दो ए बी, यहाँ पे पी क्यू, लास्ट के दो बी सी, यहाँ पे लास्ट के दो क्यू आर और first and last A C, first and last क्या होगा ए सी अपान यहाँ पे क्या हो जाएगा that is, uh, P R, last यहाँ पे पी आर, ओके, ये हो जाएगा। ये इंफॉर्मेशन दे रखी है, इतनी इंफॉर्मेशन दे रखी है, हमको प्रूव क्या करना है, A B upon P Q, A से बी ये है और पी से क्यू ये है, ए से डी ये है, ए से डी मतलब इसका रेशियो और यहाँ से ये इसका रेशियो, ठीक है। अब क्या करोगे यहाँ पे, बहुत ही इजी है, बहुत ही इजी है, देखिएगा ध्यान समझिएगा। हमने यहाँ पे क्या किया, डायग्राम आपके सामने दिख ही रहा है, है ना। तो यहाँ पे क्या करना है, देखो ए बी को ए बी से कुछ ना बोलो, ए से बी ये जो इन्फॉर्मेशन गिवन है इसी का यूज़ करना है, ये पी क्यू, और बी से सी को लिख लो, बी से सी को क्या लिख सकते हो, बी से सी, बी से सी यहाँ तक आना है तो इसको टू बी डी लिख लिया, तो टू बी डी लिख लिया, और क्यू से आर, क्यू से आर यहाँ से यहाँ तक आना है तो उसको क्या लिख लो, टू क्यू एम लिख लो, क्योंकि मीडियन दे रखा था। Is equal to, is equal to क्या, ये रेशियो और A C upon P R, A C upon P R, two से टू कैंसिल हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया, तो यहाँ से क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ से एक रेशियो निकल के आता है, बढ़िया सुंदर सा रेशियो निकल के आता है A B upon P Q is equal to B D upon Q M, B D upon Q M. इसको थोड़ा सा अरेंज कर लो, तो बी डी को इधर पी क्यू के नीचे ले आओ, मतलब बी डी और बी डी और पी क्यू का यहाँ पे इंटरचेंज कर लो, बी डी और पी क्यू का क्या कर लो, इंटरचेंज कर लो। तो यहाँ से जैसे हम लोग बी डी मतलब ए से बी ये रहेगा और बी डी को नीचे ले आया और जहाँ पे बी डी था वहाँ पे पी क्यू को लेकर चला गया, ये आ गया। तो इससे क्या फ़ायदा मिला, इससे क्या फ़ायदा मिला देखिएगा, इससे फ़ायदा प्रॉफिट सोचना है तो इससे क्या फ़ायदा मिला। तो और देखो ये रेशियो इक्वल आ गया और एंगल बी किसके इक्वल दे रखा है, देखो यहाँ पे एंगल बी किसको किसके इक्वल दे रखा है, एंगल बी इक्वल टू किसके इक्वल दे रखा है, दैट इज क्यू के इक्वल। मतलब A B, A B D यहाँ पे गिवन इन्फॉर्मेशन है A B D is equal to angle P Q R, P Q R. तो बेटा ये बताओ इस triangle में इसका जो ये एंगल बन रहा है ये वाला एंगल इसके इक्वल हुआ, और यहाँ पे ये B D, B A upon B D is equal to Q P upon Q M, ये रेशियो, तो ये साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से क्या हो गया, that is similar to each other हो गया। साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से क्या हो गया, सिमिलर टू ईच अदर हो गया बेटा। तो ये साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से सिमिलर हो गया, साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से क्या हो गया, सिमिलर हो गया। अब ये साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से सिमिलर हो गया तो यहाँ पे रेशियो लेना है, यहाँ पे क्या लेना है, दैट इज रेशियो लेना है, ठीक है। तो रेशियो अब देखो यहाँ पे triangle सिमिलर हो गया तो हम लोग यहाँ पे रेशियो इजीली ले सकते हैं, ठीक है। इसकी कैलकुलेशन हम लोग यहीं पे देख लेते हैं। देखो यहाँ से ये वाला triangle इसके सिमिलर हो गया, तो इसका क्या मतलब है, हमको जो प्रूव करना है, हमको जो प्रूव करना है हम लोग यहाँ से ले सकते हैं। अच्छा लिखने का तरीका देख लीजिए, यहाँ पे एंगल बी किसके इक्वल है, अच्छा यहाँ पे ये सॉरी ए से बी ले लो, यहाँ से रेशियो ए से बी, क्योंकि सिमिलर हो गया तो यहाँ पे ये triangle मतलब triangle कौन सा, A B, A B D similar किसके हो गया, triangle P Q M, P Q M के। देखो यहाँ से क्या जाएगा, पहले के दो ए बी, यहाँ पे पहले के दो पी क्यू, यहाँ पे लास्ट के दो बी डी, यहाँ पे लास्ट के दो क्यू एम, यहाँ लास्ट के दो क्यू एम, और यहाँ पे first and last A D and यहाँ पे first and last P M. तो यहाँ पे इन, इनको लेने से प्रॉफिट है, इनको लेने से क्या है, प्रॉफिट है, तो इनको लेने से प्रॉफिट है। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे क्या लिखा बेटा, फर्स्ट एंड लास्ट को ले लिया, तो ए से बी अपान पी से Q is equal to A से डी अपान पी से एम। यस और नो, क्लियर है बात कि नहीं, कंफर्म है। तो ये हमारा प्रूफ हो गया, हेंस प्रूफ्ड।
ओके, ये कहानी प्रूव हो गई, ये कहानी क्या हो गई, प्रूव हो गई, ठीक है। मतलब फिर एक बात समझो, यहाँ से ये दे रखा था, ये हमारा A B C P Q R के सिमिलर है, मतलब A equal to P, B equal to Q and C equal to R. Okay, और यहाँ पे जब ये सिमिलर दे रखा था तो यहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी इक्वल होगा, दैट इज दिस। तो यहाँ पे ये रेशियो भी इक्वल दे दिया, ठीक है, क्योंकि सिमिलर दे रखा था। और बी सी को मैंने टू बी डी लिखा और क्यू आर को मैंने टू क्यू एम लिखा, यहाँ से एक रेशियो निकल के आया और एक एंगल इक्वल है, तो ये triangle हमारे सिमिलर हो गए। और सिमिलर होने के बाद यहाँ पे हमने करस्पॉन्डिंग साइड का फिर रेशियो अगेन ले लिया, तो जो पार्ट प्रूव करना था A B upon P Q equal to A D upon P M आ गया। ओके, क्लियर है बात नहीं, कन्फर्म है? ओके, तो बहुत ही अच्छे से चीज़ों को समझना है और समझने के बाद क्वेश्चन पे कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना है, ठीक है, कन्फर्म है? चलिए।